हाँ, तो अजय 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 को बोला ओए देख किस तरह कर रहे तू भी कर।
ये बॉलीवुड के बहुत बड़े फाइट मास्टर हैं। इनका बेटा बॉलीवुड का बहुत बड़ा SuperStar है। यहाँ पर बात हो रही है स्टंट डायरेक्टर Veeru Devgan साहब की। Veeru Devgan जी ने पहली बार जब Akshay Kumar को देखा था तो देखकर अजय को बताया था और कहा था कि तू इसके जैसा कर। तो आज कब की और कैसे में हम आपको बताएंगे कि कब Veeru Devgan ने अक्षय को देखा, क्यों उन्होंने अक्षय को अपने पास बुलाया और कैसे अजय को उन्हें कॉपी करने को कहा। ये बात तब की है जब Akshay Kumar बॉलीवुड में मेन स्ट्रीम हीरो नहीं बने थे, उन्होंने फिल्में नहीं की थी, लेकिन हीरो बनने के लिए वो स्ट्रगल कर रहे थे। उन दिनों उनके पास इतने पैसे तो थे नहीं कि वो जिम जाए, इसीलिए वो अपने स्टंट्स और एक्शन की प्रैक्टिस के लिए जुहू बीच जाया करते थे। और वहीं जुहू बीच पर Veeru Devgan भी अपनी टीम के साथ स्टंट प्रैक्टिस के लिए आया करते थे, जिसमें उनके बेटे Ajay Devgn भी उनके साथ आया करते थे। क्योंकि Veeru Devgan एक स्टंट डायरेक्टर थे तो पब्लिक उन्हें ज़्यादा जानती नहीं थी और उस वक्त तक Ajay Devgn ने भी बॉलीवुड में डेब्यू नहीं किया था। यही कारण था कि वो वहाँ पर प्रैक्टिस किया करते थे और लोग उन्हें परेशान नहीं करते थे। Akshay Kumar वहाँ पर रोज़ प्रैक्टिस करने आया करते थे और Veeru Devgan का भी वो डेली शेड्यूल था। हर रोज़ Veeru Devgan Akshay Kumar को दूर से देखा करते थे कि एक लड़का है जो रोज़ यहाँ पर आकर अपने स्टंट्स करता है। उनके स्टंट्स की पोस्चर्स और पोजीशंस को देखकर Veeru Devgan अंदर ही अंदर कहीं ना कहीं उनसे इम्प्रेस हो गए। दो चार दिन तक उन्होंने Akshay Kumar को नोटिस किया और फाइनली एक दिन उन्होंने अक्षय को अपने पास बुलाया। Veeru Devgan ने जब अक्षय को बुलाया तो वो वहाँ पर उनके पास गए। उसके बाद Veeru Devgan ने Akshay Kumar को एक पर्टिकुलर पोस्चर बनाने को कहा तो Akshay Kumar ने वो पोस्चर करके दिखाया और तब Veeru Devgan ने अपने बेटे Ajay Devgn जो उनके पास ही खड़े थे उनसे कहा कि इसे ऐसे करते हैं, तू भी ऐसे ही किया कर।
तो अजय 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 को बोला ओए देख किस तरह कर रहे तू भी कर नाल कर दोनों do it together. तो काफ़ी हम प्रैक्टिस साथ में ही करते।
बस उस दिन के बाद Veeru Devgan ने अक्षय से कह दिया कि तुम हर रोज़ हमारी टीम के साथ ही आकर प्रैक्टिस किया करो। अगले ही दिन से अक्षय ने Veeru Devgan की टीम के साथ प्रैक्टिस करना शुरू कर दिया। Ajay Devgn भी इस टीम का हिस्सा थे। Akshay Kumar ने Veeru Devgan जी से बहुत कुछ सीखा और उनकी टीम को बहुत कुछ सिखाया भी। बस वहीं से ये एक्शन का सिलसिला शुरू हुआ। Akshay Kumar और Ajay Devgn दोनों ने ही बॉलीवुड में करीब करीब साथ ही एंट्री मारी। Ajay Devgn जो उनके बेटे हैं और Akshay Kumar जो उनके चेले हैं, आज की डेट में ये दोनों ही SuperStar है और बेहतरीन एक्शन के लिए जाने जाते हैं। इनफैक्ट Ajay Devgn और Akshay Kumar ने साथ में कई मूवीज़ में काम किया है, जैसे कि इंसान, खाकी, Suhaag, जिसमें से सुहाग और खाकी हिट साबित हुई। तो कब, क्यों और कैसे में आज हमने आपको बताया कि किस तरह Veeru Devgan ने Ajay Devgn को कहा कि तू अक्षय की तरह स्टंट्स किया कर। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे एक नई स्टोरी के साथ। आपको हमारी ये स्टोरी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके हमें बताइए। लाइक करें हमारा Facebook page Bollywood Thikana, follow करें हमें इंस्टा पे Bollywood Thikana और सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल Bollywood Thikana को।